आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं tata power stock के बारे में। इस स्टॉक को लेकर के तो पहली न्यूज़ ये है कि 25,000 ईवी सेटअप जो है अगेन कंपनी सेटअप करते दिख रही है और सोलर पावर प्रोजेक्ट और ईवी इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर कंपनी ने काफ़ी सराहनीय कार्य करे हैं। इस समय देखेंगे तो स्टॉक 52 वीक हाई पे ट्रेड कर रहा है और एक्सपेक्टेशन काफ़ी बड़े लेवल्स के हैं। तो एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करके डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहें तो Account Opening कर लेंगे। इस समय देखेंगे तो ये कॉमन न्यूज़ आपको हेडलाइंस पे दिखेंगे, लेकिन अगर आप एक इन डेप्थ एनालिसिस करते हैं तो आप पहला ये न्यूज़ पाएंगे कि DFC approve provision up to 425 million dollar in Tata Power arm TP Solar for greenfield 4.3 gigawatt solar cell और प्रोविजनिंग डीएफसी अप्रूव कर दिया है, जो कि काफ़ी बेटर न्यूज़ है tata power के शेयर होल्डर को लेकर के। और दूसरी हमने ईवी इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के काफ़ी बड़े न्यूज़ देखे हैं। आगे इस स्टॉक में देखेंगे तो डिलीवरी काफ़ी फेवरेबल है, टेक्निकल ट्रेंड आउट परफॉर्मिंग दिख रहा है। और इसके चार्ट को देखें तो एक जो अनफिल्ड गैप डाउन थे उसको तो कंपनी ने फिल कर दिया है और मुझे लगता है कि जो एक बेस्ट, बेस्ट बाइंग है 256, 62 के आसपास का है। ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो बने रहें, एवरेज आउट करना चाहते हैं तो इस लेवल का वेट करेंगे। और अगेन जो अपर ट्रेंड है वो 294 और 320 प्लस तक के short to medium term within maximum one month to three month के ड्यूरेशन में 320 प्लस तक के इजली लेवल्स दिख सकते हैं। और जब तक स्टॉक 252 के नीचे की क्लोजिंग नहीं देती है, ये जो बुल ट्रेंड है वो बिल्कुल जो है बियर ट्रेंड में नहीं बदलने वाला।